नमस्कार मेरे प्यारे कृषि योद्धाओं, स्वागत है आप सभी का BRIGHT AGRO CLASSES के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। साथियों, आज अपन बात करने वाले हैं जो bsc agriculture के स्टूडेंट्स हैं और मोस्टली बात करें 2024-25 सेशन के जो स्टूडेंट्स हैं उन सभी के लिए बात करने वाले हैं, क्योंकि उनके लिए लगभग यूनिवर्सिटीज में 6th dean commitiee का syllabus लागू हो चुका है और इस syllabus के बारे में अपन चर्चा करेंगे, कौन-कौन सी सब्जेक्ट्स अपने को पढ़नी है और क्या-क्या इनमें पढ़ना है, इसके साथ में ही एग्जाम कब से होने वाली है, इन सभी पॉइंटों पर अपन चर्चा करेंगे। इसके साथ में 6th dean commitiee का आपको कंप्लीट अगर, अ, स्टडी मटेरियल चाहिए तो वो अपने एप्लीकेशन पर है और इसी चैनल पर आपको अपडेट मिलेगी, इसी चैनल पर आपको स्टडी मटेरियल मिलेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके अपने सभी साथियों को एक बार इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। अपन कंप्लीट चर्चा इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो साथियों, सबसे पहले अपन बात करें कि अपने कौन-कौन से सब्जेक्ट्स हैं। मोस्टली अगर मैं बात करूं तो साथियों प्रैक्टिकल को छोड़ के जो अपने को थ्योरेटिकल पढ़नी है उसमें पहली सब्जेक्ट आती है एच ओ आर टी, मतलब हॉर्टिकल्चर अपने आती है, फंडामेंटल्स ऑफ हॉर्टिकल्चर। नेक्स्ट अपने आती है एग्रोन, मतलब फंडामेंटल्स ऑफ एग्रोनॉमी। इसके बाद में थर्ड अपने आती है साथियों सब्जेक्ट आती है एस एस ए सी, मतलब soil science and agriculture chemistry. और फोर्थ आती है rural sociology, rural sociology and educational psychology अपने को क्या करनी है साथियों, अपने को पढ़नी है। इसके साथ में ही अपन नेक्स्ट की बात करें तो नेक्स्ट अपने है कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन स्किल्स। ओनली कौन सी सब्जेक्ट है, कम्युनिकेशन स्किल्स सब्जेक्ट है। इसके साथ में ही नेक्स्ट अपन बात करें तो फार्मिंग, फार्मिंग बेस्ड लाइवलीहुड, वो सब्जेक्ट अपने को पढ़ना है जो कि अपने किस पर बेस्ड है, जो कि अपने एग्रोनॉमी पर आधारित है। इसके साथ में एक हो गई, दो, तीन, चार, पांच और छह। इसके बाद में जो नेक्स्ट अपने हैं वो कोर्स है साथियों मैथ का। कौन सा है, मैथ का कोर्स है जो कि आपको पढ़ना है। ये सात सब्जेक्ट आपके थ्योरेटिकल है कि सर इनमें से ये बता दीजिए कि 5th dean commitiee में कौन-कौन से सब्जेक्ट थे। ये भी 5th dean commitiee में था, ये भी था, इसके साथ में सॉइल भी था, इसके साथ में रूरल सोशियोलॉजी भी था, कम्युनिकेशन स्किल्स भी था, और इसके साथ में ही अपन बात करें फार्मिंग वाला सब्जेक्ट नहीं था, और इसके साथ में ही बात करें मैथमेटिक्स सब्जेक्ट अपने इंक्लूड था। मतलब एक सब्जेक्ट की बात करें ये वाला सब्जेक्ट नहीं था और बाकी सभी सब्जेक्ट अपने 5th dean commitiee में भी अवेलेबल थे। अब अपन बात करें कि सर ये जो सब्जेक्ट्स है ना हमारे को, क्या इसके अलावा भी कोई अदर सब्जेक्ट पढ़नी है क्या? कोई इलेक्टिव कोर्स अगर आपको देती है यूनिवर्सिटी तो वो आपको स्टडी करनी है, इसके अलावा आपको स्टडी नहीं करनी है कोई अदर सब्जेक्ट की। कि सर इनमें से भी हमारे को क्या-क्या पढ़ना है, इनमें आपके टॉपिक दिए हुए हैं आपके syllabus में, इनमें टॉपिक है, किसी में 10 है, किसी में 16 टॉपिक है, किसी में 46 है, जैसे एग्रोनॉमी में 46 के आसपास टॉपिक है। तो इस प्रकार से आपका syllabus क्या है, अलग-अलग पार्ट में डिवाइड है, अलग-अलग टॉपिकों में डिवाइड है। अगर कंप्लीट syllabus की वीडियोज और सब कुछ देखना चाहते हो तो आपको मिलने वाला है अपने एप्लीकेशन पर। चेतक 1.0 बैच स्टार्ट हो चुका है साथियों, 6th dean committee पर आधारित है और मात्र 70 रुपए पर सब्जेक्ट में है। कितने में है? 70 रुपए पर सब्जेक्ट में। और टोटल आपको बात करें तो 700 रुपए में कंप्लीट मटेरियल मिल जाएगा। ऐसे समझ लो कि आपको टोटल कितना पे करना है, 700 रुपए पे करने हैं और कंप्लीट स्टडी मटेरियल आपको अवेलेबल हो जाएगा। All classes, all notes, revision classes और जो भी ओल्ड पेपर्स, जैसे पहले की कोई सब्जेक्ट है उनके ओल्ड पेपर सॉल्यूशन वगैरह, नोट्स वगैरह हिंदी और इंग्लिश मीडियम में सारी चीजें आपको अवेलेबल होगी। इसके साथ में ही बात करें तो इसमें जो ऑफर चल रहा है वो लिमिटेड टाइम का है, मतलब बहुत कम टाइम के लिए क्या है साथियों, ऑफर है। तो इसको आप क्या कर सकते हो, ज्वाइन कर सकते हो क्लासेस की। सर रिजल्ट क्या अच्छा रहेगा क्या हमारा रिजल्ट आप देख सकते हो। इस प्रकार से आप अपनी ओजीपी को भी क्या कर सकते हो साथियों, इंप्रूव कर सकते हो। तो ये आपके लिए थी syllabus में क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। और कॉन्टैक्ट नंबर मैं आपको दे देता हूं साथियों, ये अपने कॉन्टैक्ट नंबर है, ये अपने कॉन्टैक्ट नंबर है, इन पर आप क्या कर सकते हो, कांटेक्ट कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो, मोर इंफॉर्मेशन। अपना एप्लीकेशन है BRIGHT AGRO CLASSES के नाम से, आपको प्ले स्टोर पर अवेलेबल हो जाएगा, उसको डाउनलोड कर लीजिएगा। इसके साथ में ही बात करें एग्जाम कब होंगे, अगर किसी भी यूनिवर्सिटी में मिड टर्म है तो आज के दो महीने के, दो महीने के लगभग क्या हो जाएगा, मतलब 2 महीने कंप्लीट हो जाएंगे या उसके 10 दिन पहले 10 दिन बाद में आपके मिड टर्म स्टार्ट हो जाएंगे। 4 महीने आज से देख लो फाइनल एग्जाम क्या हो जाएंगे, स्टार्ट हो जाएंगे। ऐसी ही महत्वपूर्ण आप इंफॉर्मेशन और एग्रीकल्चरल एग्जाम्स का स्टडी मटेरियल देखना चाहते हो तो आप सभी के लिए इसी चैनल पर अवेलेबल होगा। और साथियों अब अपन मिलेंगे नेक्स्ट सेशन के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत साथियों।